नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है, देखिए 100 वाट का Amplifier board है। ये आजकल जो है मार्केट में ज़्यादातर 100 वाट के जो Amplifier board है वो ज़्यादा मिल रहे हैं और इनके कोई ख़ास कनेक्शन भी नहीं है, एकदम सिंपल कनेक्शन है इनके। तो यहाँ पर देखिए जो दो थिम्बल दिए गए हैं ये हो गए हमारे स्पीकर आउटपुट। स्पीकर आउटपुट की पहचान होती है कि यहाँ पर रजिस्टेंस लगी हुई होती है 5 वाट की। तो ये हो गया हमारा स्पीकर आउटपुट। जहाँ पर आपको ये रजिस्टेंस दिखाई दे वो आपका स्पीकर आउटपुट है। तो एक आपका इसमें ग्राउंडिंग हो गया और एक आपका स्पीकर पॉइंट हो गया। ये हो गया आपका इनपुट। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ कुछ भी नहीं है, ये आपका इनपुट हो गया जो आपका जो कार्ड से ऑडियो जाएगा। तो यहाँ पर भी देखिए ग्राउंडिंग ये वाला है और ये वाला हमारा प्लस है। यहाँ पर भी देखिए ग्राउंडिंग लिखा हुआ है। और यहाँ पर आपको जो सप्लाई देनी है वो देनी है 24 माइनस, 24 प्लस और 24 ग्राउंड, यानी कि ब्रिज इलेक्ट्रीफायर हमको पहले बनाना होगा इस तरीके से डाइबोर्ड और Capacitor लगा के, उसके बाद इस बोर्ड को चलाना होगा। और इसका हीटसिंक भी देखिए काफ़ी मोटा है, ये देखिए। तो डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक डाल दूंगा। अमेज़ोन पे भी ये बोर्ड मिलता है और अमेज़ोन पे जो आपको बोर्ड मिलेगा वो थोड़े उसका डिज़ाइन अलग होगा, लेकिन wiring जो है उसका सेम ही होगा। तो दोस्तों इस बोर्ड को मैं आपको wiring करता हूँ और टेस्टिंग करके दिखाते हैं इसकी साउंड की जो आवाज़ है वो कैसी है और इसका जो बेस है, ट्रेबल है, जो भी है, इसको टेस्टिंग करते हैं पूरा। तो पहले मैं इस ब्रिज सप्लाई को इस ट्रांसफार्मर से, तो ट्रांसफार्मर टेस्टिंग के लिए मैं 12-0-12 ही ले लेता हूँ। और वैसे तो इसके अंदर रिकमेंड जो कर रखा है वो 24-0-24 है। तो पहले मैं इस ट्रांसफार्मर को टेस्टिंग के लिए ले लेता हूँ और इसी से ही हम टेस्ट करते हैं इस बोर्ड की जो ऑडियो है वो किस तरीके से है। तो चलते हैं दोस्तों, मैं इसके कनेक्शन कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों कनेक्शन आपने देख ही लिए, मैंने कनेक्शन को थोड़ा फॉरवर्ड कर दिया था जिससे कि आपको वीडियो जो है छोटा मिल जाए। तो वोल्टेज हमारी देखिए माइनस और प्लस वोल्टेज हमने ब्रिज से दे दी है। और ब्लूटूथ कार्ड तो मैंने ऑन कर दिया है क्योंकि इसको तो हम अपने पावर बैंक के सेल से ही चला लेते हैं 3.7 वोल्ट से। आप यहाँ पर 5 वोल्ट भी दे सकते हैं। और अभी देखिए ब्रिज एक्टिफायर में अभी कोई मैंने पावर दी नहीं है, तो यहाँ पर हम इसको पावर देते हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों ये 12012 का जो ट्रांसफार्मर है उससे भी इसकी आवाज़ थोड़ी ज़्यादा बुरी नहीं है, फिर भी नॉर्मल आवाज़ सही है। अगर आप नॉर्मल यूज के लिए 12012 भी इसमें लगाओगे तो वो भी काम करेगा। और आप चाहे तो इसमें 18018 भी दे सकते हैं, उससे भी आपकी ब्रिज बनने के बाद 23 से 24 वोल्ट बन जाती है। तो साउंड तो दोस्तों इसका काफ़ी क्लियर है और हमिंग बिल्कुल भी नहीं है इसके अंदर, एकदम साइलेंट है। ये देखिए हमिंग इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं है। मैं एक बार और प्ले कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए इसके अंदर यहाँ पर भी एक रेड कलर की एलईडी लगी हुई है। जब आप इसको पावर दे देंगे तो यहाँ पर भी रेड एलईडी ग्लो है। और दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो आती रहेगी। और दोस्तों इसके अंदर वीडियो कोई ज़्यादा, इसके अंदर वायरिंग जो है जो कोई ज़्यादा बड़ी नहीं है, बहुत नॉर्मल वायरिंग है। आप भी अगर इसको तरीके से देखें तो बहुत अच्छी तरीके से समझ जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो इसे लाइक करना।